Hello everyone, welcome you all at the next tutorial. Hope you are all doing good. So there is an update regarding the industrial professional aptitude test for engineers. जिसे iPad भी बोला जाड़ा है, जो कि first time conduct किया जाड़ा है CII के द्वारा Confidation of Indian Industry. तो उन्होंने बोला था कि 25th of September से admit card download करने का option दिया जाएगा. So finally, site पे आ गया है, आप admit card download कर सकते हो, आप अपना examination date चेक कर सकते हो कि आपका कब से कब examination है, ठीक है. Examination जो हो रहा है, वो हमारा 10th of October से लेके 18th of October के बीच में हो रहा है, तो आपका कौन से date में है, आप देख सकते हो, यहाँ पर online examination के वारे मनोंने बता दिया है. और examination जो है, आपका घर से हो रहा है, home base center होगा, I mean आपको कहीं जाना नहीं होगा, आपका online examination अपने घर से दे सकते हो, आपके पास उसके लिए desktop होना चाहिए, या laptop होना चाहिए, webcam होना चाहिए, और जो भी net facility है, वो सब कुछ होना चाहिए, ठीक है, तो minimum infrastructure क्या है, उस पे dedicated मैंने एक video भी बनाया हुआ है, और आप भी site पे जाके check कर सकते हो, okay, और admit card download करने के लिए, simple आपको यहाँ पे download admit card करना होगा, तो फिर आपका यहाँ पे एक new interface आएगा, admit card download करने पा, यहाँ पे उन्होंने जो है, बहुत सरा instruction दे के रखा है, कि आपको क्या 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 करना तो उस सब के बारे मनोंने दिया हुआ है, तो पहले admit card download करने के लिए, आपको simple अपना registration number देना पड़ेगा, registration number में यहाँ आपको complete registration देना पड़ेगा, जो आपने registration के time पे किया होगा, कोई mail नहीं चलेगा, और कोई number नहीं हो रहा है, तो registration number जैसे कि आपको email में आप check कर सक है, तो वह होगा, ठीक है, तो यह वाला इस type का आपका registration number होगा, iPad, उसके बास, उसके बाद यहाँ पे 2020, और यह 01, and then after that यहाँ पी जिनका जो भी होगा, यह 6 और 7 digit का है, ठीक है, यह कुछ इस type का होगा, 690, तो यह आपका registration number होगा, इस type का आपको अपने mail में check करोगा, तो वह मिल जागा, वहाँ पे, फिर उसके बाद आपको अपना date of birth फिल करना है, और simply यहाँ पे download करोगे, तो आपका admit card download हो जाएगा, यहाँ पे उन्होंने कुछ instruction दिये हैं, कि अगर आपका कुछ भी wrong information, जो है, वो so कर रहा है, admit card download करते वक, तो आप उनको mail कर सकते हो, ठ अगर आपका picture से related कोई issue है, कुछ corrupted and all है, passport size, photo and all में कोई issue है, तो आप support at that ipad.in पे mail कर सकते हो, they will help you out, और हाँ एक और important बात है, उन्होंने यह बोला कि आपका 28th of September से आपको dummy test यानि की mock test आपका कराया जाएगा examination के लिए, कि कैसे आप घर से बैठे बैठे examination दोगे, और क् basic infrastructure आपको चाहिए, needed क्या क्या है, और क्या उसका procedure होगा, आपका test स्टार्ट करने का ठीक है, तो उसके बारे में यहाँ पे उन्होंने दिया हुआ है, यह भी आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे, और यह जो test है, इसके बारे में आपको 27th of September को बताया जाएगा, यह complete यहाँ प देना है, और आपका moctage 28th of September से लेके 2nd October तक चलेगा, जो कि mandatory है, exam में एपियर होने से पहले, जितने भी candidate है, उनको इन timing के बीच में आपको एपियर होना है, और access credential जो है, वो जब आप admin card download कोएगा, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, वहीं से आपको reach out करना है, तो यह complete info था regarding the iPad exam, तो अब जो है timing बहुत कम है, almost आपका 20 days है, किसी का हो सकता है, 10th of October से ही examination हो, तो उनके लिए तो सबसे कम time है, almost 15 दिन का ही time है आपके पास, और जिनका 18th तक है, तो उनके पास almost अभी 20-25 दिन time है, तो आप उसके recording आपना preparation कर लो, at least इन्होंने preparation के लिए यहाँ पर जो section दिया हुआ है, इस section में जाके आप अपना preparation कर सकते हो, at least इन्होंने जितना paper का questions and all दिया है, वो question ही इनका कम से कम कर लो, mock test वाला, ठीक है, तो rest इसके बाद अगर ज़्यादा time है, और किसी ने अगर अच्छे से पहले से preparation किया है, so that's also good, और इस channel पर मैं इनका mock test क जो GS question है, वो complete GS question का solution एक दो दिन में provide कराऊंगा, GS question means अपका physics और chemistry का, जो की 10 marks का है, और उसके बाद होगा तो मैं फिर project management, environment, और फिर अपका ethics and all का जो भी questions and all है, उसका करने का कोशिच कराऊंगा, तो one by one, I will try to provide all the solution of questions provided by the iPad authority, at least जितना उन्होंने mock test में कराया है, उनसे आ सब्सक्राइब का questions आएगा, ठीक है, तो at least आप सब के, मैं यहीं सजिस्ट करूँगा, कि वो questions तो attempt करके ही आप examination दो, ठीक है, so hope you like the video, and अगर आपको video अच्छे लगे, तो आप please thumbs up दे, और साथ ही साथ अपने friends से भी share करे, जिन्होंने भी form fill up किया, because बहुत सारे लोगों then subscribe the MS tutorial, and for mechanical engineering student, मैं इस चनल पे numericals and all के practice state जो है, वो भी upload कर रहा हूं, conventional numerical, और साथ ही साथ जो objectives type करते हैं, वो भी, ठीक है, so that will be definitely beneficial for your examination, so make sure you subscribe the MS tutorial, thank you so much and good luck.